दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे HDFC के डाइनर्स प्रिविलेज क्रेडिट कार्ड के बारे में। हर एक फीचर्स को समझेंगे, ना सिर्फ फीचर्स को समझाऊंगा बल्कि कौन को भी समझाऊंगा in the end of the video, ताकि आपको समझ में आए कि ये एक्चुअल में credit card है कैसा आपके लिए, ताकि आप अपने लिए एक बेस्ट डिसीजन ले सके कि आपको इस credit card के लिए जाना है या फिर आपको रिगालिया के लिए जाना है, क्योंकि दोनों में बहुत ज्यादा कंफ्यूजन रहता है लोग के बीच में। सबसे पहले हम ज्वाइनिंग फीस से शुरुआत करेंगे। पच्चीस सौ रुपए यहाँ पे ज्वाइनिंग फीस पे करनी पड़ती है। जैसे ही आप इस कार्ड में ज्वाइन होते हैं तो आपको दो मेंबरशिप्स देखने को मिलती है। पहली मेंबरशिप आपको टाइम्स प्राइम की देखने को मिल जाती है, जिसके तहत आपको 20 सब्सक्रिप्शन वन सिंगल ऐप के अंदर देखने को मिलते हैं। जैसे कि आपको डिस्कवरी प्लस का सब्सक्रिप्शन देखने को मिल जाता है, आपको इरोस नाउ का सब्सक्रिप्शन देखने को मिल जाता है, यूट्यूब प्रीमियम का सब्सक्रिप्शन देखने को मिल जाता है। ऐसे ही आपको बहुत सारे जो सब्सक्रिप्शन है वो देखने को मिल जाते हैं इस पर्टिकुलर मेंबरशिप के तहत। दूसरी आपको मेंबरशिप मिलती है स्विगी वन मेंबरशिप। इस मेंबरशिप के तहत आपको थर्टी परसेंट ऑफ देखने को मिलता है ऑन सेलेक्टेड रेस्टोरेंट। अगर आप कोई भी खाना ऑर्डर करते हैं तो आपको फ्री डिलीवरी दी जाती है, बशर्ते उस खाने की ऑर्डर वैल्यू जो नाइन्टी नाइन रुपीज है उससे ऊपर की होनी चाहिए। इसके साथ ही आपको ten percent off on Genie services पे देखने को मिल जाता है, वहां पे आपको कोई भी फीस नहीं ली जाती है। आपको एक्सक्लूसिव डिस्काउंट दिए जाते हैं जो कि बाकी के लोगों को जो नॉन प्राइम मेंबर्स हैं उनको नहीं देखने को मिलते हैं। तो ये दो आपको सर्विसेज देखने को मिलती है जब आप इसमें ज्वाइन होते हैं credit card में। लेकिन क्या चाहिए है कि यहाँ पे आपको हर महीने इस credit card से पच्चीस हजार रुपए का खर्चा करना पड़ेगा, तभी आपको ये सारी सर्विसेज जो मैंने आपको दो सर्विसेज बताई वो आपको अवेल कर सकेंगे आप। और ये जो पच्चीस हजार रुपए का खर्चा है आपको हर महीने करना है और लगातार तीन महीने करना है, यानी कि नब्बे दिन तक करना है, तभी आप इन दोनों मेंबरशिप्स को अवेल कर सकते हैं। तो देखा जाए कार्ड इशू होने के नब्बे दिन के अंदर अगर आप पिछहत्तर हजार रुपए का खर्चा करते हैं तभी आप इन दोनों मेंबरशिप को अवेल कर सकते हैं, नहीं तो नहीं कर सकते। अब जैसे कि मैंने आपको बताया कि यहाँ पे ज्वाइनिंग फीस है पच्चीस सौ रुपए। बात करें एनुअल फीस की तो एनुअल फीस भी सेम रहती है पच्चीस सौ रुपए। एंड अगर आपको एनुअल फीस नहीं पे करनी तो आप तीन लाख रुपए खर्चा करिए इस credit card से, आपका बैंक जो है एचडीएफसी वो आपकी एनुअल फीस को वेव ऑफ कर देगा। लेकिन दोबारा से आपको ये सेम बेनिफिट्स देखने को नहीं मिलेंगे। अब इनके रिवॉर्ड सिस्टम को समझ लेते हैं। देखिए यहाँ पे रिटेल कैटेगरी की बात करें तो हर डेढ़ सौ रुपए के स्पेंड पे आपको चार रिवॉर्ड पॉइंट्स दिए जाते हैं। बात करें जोमेटो एंड स्विगी की तो यहाँ पे आपको बीस रिवॉर्ड पॉइंट्स दिए जाते हैं हर डेढ़ सौ रुपए के स्पेंड पे, यानी कि फाइव एक्स रिवॉर्ड पॉइंट्स हो गए आपके। लेकिन फाइव एक्स में से फोर एक्स रिवॉर्ड पॉइंट पे कैप रहता है दो हजार रिवॉर्ड पॉइंट्स का, बाकी के वन एक्स रिवॉर्ड पॉइंट पे आपको कोई भी कैप देखने को नहीं मिलेगा। इसके साथ ही अगर हम बात करें रेंट, इलेक्ट्रिसिटी बिल्स या फिर गवर्नमेंट ट्रांजैक्शन, उस पर आपको कोई भी रिवॉर्ड पॉइंट देखने को नहीं मिलेगा। एंड साथ के साथ ही अगर आप इनकी खुद की जो ऐप है स्मार्ट बाय ऐप, उसकी तरफ कोई ट्रांजैक्शन करते हैं तो फोर्टी रिवॉर्ड पॉइंट्स तक आपको मिलते हैं, यानी कि टेन एक्स रिवॉर्ड पॉइंट तक आपको मिल जाते हैं। अब बात करें माइलस्टोन बेनिफिट्स की तो यहाँ पे आपको क्वार्टरली माइलस्टोन बेनिफिट्स देखने को मिलते हैं। तो तीन महीने में आप इस credit card से डेढ़ लाख रुपए का खर्चा करते हैं तो पंद्रह सौ रुपए के आपको ब्रांड वाउचर्स दिए जाते हैं। अब इसमें से कौन कौन से ब्रांड शामिल हैं तो जैसे कि यहाँ पे डीकैथलॉन शामिल है, ओ टू स्पा शामिल है, इसके साथ ही यहाँ पे बारबेक्यू आ जाता है, ना सिर्फ इतना मैरियट एक्सपीरियंस आ जाता है एंड लैक्मे सैलून के ब्रांड वाउचर्स आप अवेल कर सकते हैं। सिमिलरली अगर आप एक साल में छह लाख रुपए तक का खर्चा करते हैं तो आपकी जो वैल्यू बनती है वो आठ हजार पांच सौ रुपए की बनती है। कैसे? जैसे कि मैंने आपको बताया तीन लाख रुपए पे एक तो आपकी एनुअल फीस ही वेव ऑफ हो जाती है पच्चीस सौ रुपए की, और हर एक क्वार्टर पे आप खुद ही जोड़ लीजिए छह हजार आपको जो है गिफ्ट वाउचर्स देखने को मिलेंगे। तो छह हजार प्लस पच्चीस सौ, आठ हजार पांच सौ आपकी जो वैल्यू है वो बन गई। अब बात करें इनकी खुद की ऐप की जो कि स्मार्ट बाय पोर्टल है, वहां पे क्या रिवॉर्ड पॉइंट्स का सिस्टम है। देखिए यहाँ पे I G B dot com की तरफ किया गया खर्चे पे आपको टेन एक्स रिवॉर्ड पॉइंट्स देखने को मिल जाते हैं। फ्लाइट्स पे आपको फाइव एक्स रिवॉर्ड पॉइंट्स देखने को मिलेंगे, होटल्स पे आपको टेन एक्स रिवॉर्ड पॉइंट्स देखने को मिलेंगे, रेड बस पे अगेन फाइव एक्स, I R C T C पे थ्री एक्स एंड फ्लिपकार्ट पे थ्री एक्स रिवॉर्ड पॉइंट्स आपको देखने को मिल जाएंगे। बात करें एयरपोर्ट लॉन्च के एक्सेस की, तो आप एक साल में आठ बार एयरपोर्ट लॉन्च को एक्सेस कर सकते हैं, which includes domestic and international airport as well. यहाँ पे आपको किसी और एडिशनल पास की जरूरत नहीं होती है, तो आप सिंपली इस credit card के जरिए ही एयरपोर्ट को लॉन्च को विजिट कर सकते हैं। ना सिर्फ आप बल्कि अगर आपका कोई एड ऑन कार्ड होल्डर भी है तो वो भी एयरपोर्ट लाउंज को विजिट कर सकता है with the help of this credit card. बात करें कुछ एडिशनल benefits की, तो देखो आपको बोगो ऑफर देखने को मिल जाता है, यानी कि buy one get one free offer. लेकिन ये जो ऑफर है आपको फ्राइडे सैटरडे एंड संडे ही देखने को मिलेगा एंड मैक्सिमम जो डिस्काउंट आपको देखने को मिलेगा वो ढाई सौ रुपए तक ही देखने को मिलेगा। साथ के साथ ही अगर हम बात करें फॉरेन करेंसी मार्कअप की, तो यहाँ पे दो percent plus GST which is equal to two point three six percent आपको फॉरेन करेंसी मार्कअप देखने को मिल जाता है, which is pretty low as compare to बाकी के प्रीमियम कार्ड्स के तुलना में। अब बात करें इन rewards के रिडीम्पशन की, तो कौन-कौन से ऑप्शंस आपके लिए खुले हुए हैं। आप फ्लाइट या होटल्स करा सकते हैं इनके खुद की ऐप से स्मार्ट बाय की तरफ से। तो अगर आप फ्लाइट एंड होटल्स में करते हैं अपने रिवॉर्ड पॉइंट्स को एक्सचेंज, तो पचास पैसे की आपको वैल्यू मिलेगी। इसके साथ ही ई एम आई में आप कन्वर्ट करना चाहते हैं तो एक रिवॉर्ड पॉइंट आपको पॉइंट फाइव माइल के बराबर देखने को मिलेगा। कैशबैक में कराना चाहते हैं तो बीस पैसे के बराबर आपको वैल्यू देखने को मिलेगी एक रिवॉर्ड पॉइंट की। इन साथ के साथ ही रिवॉर्ड कैटलॉग जैसे कि इंस्टेंट वाउचर्स वगैरह में कन्वर्ट करना चाहते हैं तो बीस पैसे से पैंतीस पैसे तक की वैल्यू आप एक्सट्रैक्ट कर सकते हैं। अब बात कर लेते हैं दोस्तों इस credit card के कुछ कॉन्स के बारे में। देखिए सबसे पहला कॉन तो यही है कि आपको जो है कोई भी फ्यूल बेनिफिट नहीं देखने को मिलेगा। इसमें कोई भी फ्यूल सरचार्ज वेवर आपको देखने को नहीं मिलेगा, ना ही आपको कोई गोल्फ बेनिफिट मिलेगा, जबकि एक प्रीमियम सेगमेंट की कैटेगरी का कार्ड है। दूसरा ये है कि आपको पिछहत्तर हजार रुपए खर्चा करना पड़ता है पहले तीन महीने में अगर आपको वेलकम बेनिफिट को एक्सेस करना है, which is really really high for some people. Number तीन ये है कि अगर आप इससे कैशबैक एक्सट्रैक्ट करना चाहते हैं तो वो आप नहीं कर पाएंगे क्योंकि उतनी अच्छी वैल्यू ये प्रोवाइड नहीं करता है। कौन से सेक्शन ऑफ लोग वो है जो कि परफेक्ट रहेंगे इस credit card के लिए? सबसे पहले वो लोग जो कि डाइनिंग करना पसंद करते हैं, दूसरे वो लोग जो ऑर्डर फूड ऑर्डर करना पसंद करते हैं, और तीसरे वो लोग जिनको एंटरटेनमेंट काफी ज्यादा पसंद है। तो जो मैंने वेलकम बेनिफिट में दो मेंबरशिप बताई उसके तहत ये सारी चीजें आ जाती हैं। एंड मेन पॉइंट ये है कि अगर आपका जो गोल है वो इन्फिनिया को पाना है या फिर डाइनर्स ब्लैक को पाना है तो आप इस credit card की तरफ जा सकते हैं, क्योंकि आप इस credit card से फिर अपग्रेड कर सकते हैं इन्फिनिया में या डाइनर्स ब्लैक में इजीली। वेयर एज अगर आप एक बहुत ज्यादा इंटरनेशनल फ्रिक्वेंट फ्लायर हैं तो मैं सजेस्ट नहीं करूंगा आप इस credit card के लिए जाइए, तब मैं सजेस्ट करूंगा कि आप रिगालिया गोल्ड की तरफ जाइए, वो ज्यादा अच्छे ऑप्शंस आपको प्रोवाइड करता है as compare to this credit card. तो दोस्तों अब आपको समझ में आ गया होगा कि आपको कौन से credit card के लिए जाना है। इसके तो सारे फीचर्स मैंने बता भी दिए, और साथ के साथ ही आपको ये भी बता दिया कि आपको इसके लिए क्यों जाना चाहिए या क्यों नहीं जाना चाहिए। Just in case you are new then consider subscribing to the channel, क्योंकि यहाँ पे हम फाइनेंस रिलेटेड बातें करते हैं। And I will see you next time guys, bye.